दोस्तो नमस्कार मैं हूँ Dr. Vikas Sharma और आज चर्चा करेंगे Sinusitis के उपर विशेश रूप पे चर्चा करेंगे Chronic Sinusitis के उपर के Sinusitis बार-बार क्यों होता है और बहुत लंबा क्यों खिशता है और दोस्तो क्या कारण होते हैं जिसके कारण एक normal sinusitis, chronic sinusitis में convert हो जाता है दोस्तो chronic sinusitis हम बोलते हैं जब कोई भी sinusitis यानि की sinus की inflammation तीन महीने से जाधा चलती है दोस्तो अक्सर देखा गया है कि लोग एक antibiotic का course करते हैं sinusitis को treat करने के लिए 15 दिन महीना, 2 महीने ठीक रहते हैं दोबारा से sinusitis आ जाता है दोस्तो बहुत बार हम देखते हैं कि patients अपने sinuses को treat करने के लिए उसकी drainage surgery करवाते हैं drainage surgery का मतलब होता है कि जो sinuses के अंदर discharges है या बलगम है उसको निकालने के लिए उसको drain करवाते हैं दोस्तो ये treatment भी बहुत जादा successful नहीं होता और sinusitis फिर दुबारा से आ जाता है दोस्तो आखिरकार क्यों antibiotics और drainage surgery बार बार फेल होती हैं दोस्तो उसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये होता है कि ये दोनों चीजें base पे जो problem है उसको पकड़ नहीं पाती दोस्तो वो जड़ होती है nasal allergy नाग की allergy दोस्तो नाग की allergy के कारण constantly हमारी जो mucus membrane है नाग की lining है sinuses की lining है वो जादा bulgum mucus produce करती रहती है जिसके कारण जो sinuses की drainage होती है वो ठीक से हो नहीं पाती और वहाँ पर discharges collect हो जाते हैं जिसके कारण sinusitis होता है दोस्तो homeopathic medicines बहुत effective होती है sinusitis को treat करने के लिए और उसके पीछे सबसे बड़ा कारण यह होता है कि homeopathic medicines base पे जड़ पे जो allergy है nasal allergy है उसको बहुत effectively treat कर पाती है तो दोस्तो आगे चर्चा करते हैं कि sinusitis क्या होता है sinusitis कैसे chronic sinusitis में develop हो जाता है nasal allergies को कौनसी दो homeopathic medicines हैं जो बहुत अच्छे से treat कर सकती है दोस्तो इन सब विशों के उपर आज हम विस्तार पूरवक्ष चर्चा करेंगे दोस्तो आईए अब चर्चा करते हैं कि sinuses क्या होते हैं दोस्तो sinuses हमारी skull के अंदर खाली spaces होती है चार जोड़े होते हैं खाली spaces के frontal, ethmoidal, sphenoidal और maxillary दोस्तो यह हमारे naak के साथ अंदर से connected होते हैं और इनके अंदर उसी तरह की lining होती है जिस तरह की naak के अंदर होती है दोस्तो यह भी थोड़ी-थोड़ी mucus produce करते रहते हैं और हमारे naak को mucus की supply देते रहते हैं दोस्तों, इनके functions अभी clear नहीं हैं, scientists ये मानते हैं कि ये हमारी आवाज को resonance देते हैं, हमारे नाग को secretions provide करते हैं, और जो हम हवा अंदर लेते हैं, उसको humidify करते हैं, दोस्तों, ये होते हैं functions sinuses के, दोस्तों, ये sinuses, जैसे कि मैंने पहले बताया, कि हमारे नाग के अंदर और जोत니 है, तो mucus जदा प्रडियूस होने से, या swelling होने से, बलगम जदा प्रडियूस होने से, या जब lining के अंदर swelling प्रडियूस हो जाती है, ईलर्जी होने के कारण, छोटी-छोटी openings होती हैं, वो बंध हो जाती हैं, जिसके कारण जो discharges होते हैं, जो sinuses के अंदर normal mucus discharges बन रहे हैं, हलकी-हलकी बलगम मन रही है, जो की normal way में हमारे नाग के अंदर गिरती रहती है और हमें पता नहीं चलता, वो बंध हो जाते हैं, वो जो openings हैं, वो बंध हो inflammation हो जाती है जिसे की हम sinusitis कहते हैं और दोस्तों अगर allergy chronic हो बार-बार आपको allergy रह रही है और बहुत लंबे देर से allergy रह रही है तो यह process चलता रहता आप एक बार ही ठीक होते हैं फिर से आपको allergy का attack आता है फिर से जो discharges इकटे होते हैं sinuses में और दुबारा से वहां पर inflammation हो जाती है तो दोस्तों यह कारण होता है chronic sinusitis होने का तो दोस्तों अब चर्चा करते हैं sinusitis के symptoms के उपर दोस्तों sinusitis के सारे symptoms related होते हैं जो अंदर discharges इकटे हो रहे हैं दोस्तों sinuses के अंदर जब discharges कटे हो जाते हैं तो वहां पर fullness और congestion की feeling आने शुरू हो जाती है एक छोटे से एरिया के अंदर बहुत जादा discharge इकटा हो जाता है बलगम इकटी हो जाती है infection हो जाता है दोस्तों इसके कारण जिस एरिया जौंसा sinus affected होता है उस एरिया में pain start हो जाती है अगर आपका right side का frontal sinus involved है तो वहां पर pain start हो जाएगी वहां पर heaviness रहेगी आगे जुकने पर आपको pain होगी दोस्तों यह हम बहुत commonly देखते हैं कि morning headaches बहुत common होते हैं sinusitis के अंदर उठते सार patient को बहुत जादा headache feel होता है और दोस्तों यह related होता है discharges के साथ रात को discharges इकटे हो जाते हैं और सुबह उठने पर बहुत जादा heaviness होती है और congestion होती है face के अंदर और head के अंदर तो दोस्तो morning headaches are very common in sinusitis और जौन सा area of sinus involved होता है वहां पर pain एक बहुत common symptom होता है दोस्तो common areas of pain होते हैं आंखों के ऊपर root of the nose दोस्तों यह बड़ा common मिलता है कि patient बोलते हैं कि यहां पर भारीपन है दोस्तों cheekbones में heaviness, दांतों में दर, दांतों के ऊपर वाले area में heaviness और pain दोस्तों यह common areas हैं जहां पर pain और congestion feel होता है sinusitis के patients को दुबारा मैं यह बोलना चाहूंगा कि area of pain depend करता है कि आपका कौन सा sinus involved है दोस्तों sinusitis में एक और symptom जो बहुत main होता है वो होता है ratio आना, बलगा माना नाक में से दोस्तों हम बहुत commonly देखते हैं कि patients आके complain करते हैं कि हमें दिन में कई-कई बारी अपना नाक साफ करना पड़ता है बहुत जादा थिक रेशा निकलता है और कई बारी yellowish greenish discharges आने शुरू हो जाते हैं दोस्तों yellowish greenish discharges का मतलब होता है कि sinuses में infection develop हो रहा है तो patient को fever भी साथ में develop हो जाता है दोस्तों एक और symptom जिसे हम posterior nasal discharge बोलते हैं वो भी बहुत common होता है कि आपके गले के अंदर directly नाक से रेशा गिरना शुरू हो जाता है दोस्तों इसके कारण और symptoms आने शुरू होते हैं जैसे कि आवाज बैठ जाती है गला खराब होना बहुत common symptom होता है और third होता है कि आपको खांसी आती है suddenly बहुत जोर से खांसी आएगी रात को सोते सोते खांसी चेड़ेगी सुबह उटके खांसी आएगी तो दोस्तों ये symptoms सारे related हैं नाक के discharge के साथ दोस्तों जब nasal allergy बहुत पुरानी हो जाती है तो वो हमारी नाक की lining को effect करने लग जाती है दोस्तों हमारी नाक की lining over grow करना शुरू कर देती है और वहाँ पर nasal polyps बन जाते है यानि कि उसकी over growth हो जाती है lining की दोस्तो nasal polyps एक growth होती है एक छोटी-छोटी growths बन जाती है नाक के अंदर जो हमारे sinuses की drainage को रोक देती है और congestion कॉस करती है दोस्तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण होता है जिसके कारण sinusitis डेवलप होता है दोस्तो होमेपेथी में बहुत effective medicines होती है nasal polyps को treat करने के लिए दोस्तो मेरा एक अलग विडियो है वो आप ज़रूर देखेगा nasal polyps और homeopathic treatment के उपर तो दोस्तो ये थे symptoms sinusitis के और दोस्तो अब चर्चा करते हैं homeopathic medicines के उपर कौनसी दो main medicines है जो आपकी nasal allergy को भी ठीक कर सकती है और आपकी sinusitis discharges और congestion को बहुत अच्छे से रहाद दे सकती है तो दोस्तो आईए चर्चा करते हैं उन दो main medicines के उपर तो आईए दोस्तो चर्चा करते हैं उन दो main medicines के उपर जो homeopathic में top grade मानी जाती है chronic sinusitis को ठीक करने के लिए दोस्तो ये दो main medicines होती है काली बाइक्रोम और हाइडरास्टिस दोस्तो ये medicines इसलिए top grade मानी जाती है क्योंकि ये chronic sinusitis के तकरीवन हर तरह की symptoms को cover करती है और base पे जो allergy है उसको भी ठीक करती है तो आईए दोस्तो सबसे पहले चर्चा शुरू करते है main medicine काली बाइक्रोम के उपर दोस्तो काली बाइक्रोम बहुत effective होती है chronic sinusitis में और उसके पीछे कारण होता है कि ये जो mucus membrane है जो over produce कर रही है mucus उसको जाके correct करती है उसकी जो problem है जो वहाँ पर allergy हो रही है उसको जाके ठीक करती है जिसके कारण mucus जादा produce नहीं होती है और आपकी allergy better रहती है और chronic sinusitis में आपको रहत मिलती है दोस्तो काली बाइक्रोम एक और function में help करती है वो होता है कि जो आपके discharges कटे हो गए है sinuses में उनको drain करने में भी help करती है तो दोस्तो आप चर्चा करते हैं कि क्या indications होती है जहां पर काली बाइक्रोम यूज की जाती है दोस्तो सबसे पहली indication काली बाइक्रोम की यूज करने की होती है कि thick discharges आते है thick yellowish greenish discharges आते हैं और बहुत जादा glutinous discharges होते है दोस्तो हम glutinous बोलते हैं कि बहुत जादा sticky discharges होते है पेशेंट को clean करने में बहुत problem आती है दोस्तों अगर पेशेंट अपना नाग blow करता है और wash basin में वो mucus गिरती है तो उसको साफ करने में बहुत time लगता है बहुत जादा पानी लगता है ये एक बड़ी important indication होती है काली बाइक्रोम को use करने के लिए थिक yellowish-greenish glutinous discharges यानि की चिपकने वाले discharges दोस्तों वैसे तो काली बाइक्रोम आप किसी भी sinus की involvement में use कर सकते हैं इसका मतलब ये है कि अगर आपको frontal sinusitis involved है, maxillary है, sphenoidal है, ethmoidal है कोई भी आपका sinus involved है वहाँ पर काली बाइक्रोम equally effective होती है पर मैंने देखा है, अपनी practice में और textbook में भी लिखा गया है कि frontal sinus की involvement में काली बाइक्रोम ज़्यादा better work करती है दोस्तों frontal sinuses बोलते हैं जो हमारे आंग के उपर वाले area होते हैं यहाँ पर जो sinuses होते हैं, skull में अगर इनकी involvement ज़्यादा होती है तो काली बाइक्रोम ज़्यादा helpful होती है दोस्तों एक और symptom जो हम chronic sinusitis में बहुत अक्सर देखते हैं जैसे कि मैंने पहले भी describe किया कि root of the nose पे बहुत ज़्यादा heavy feeling होती है तो दोस्तों यहाँ पर भी काली बाइक्रोम बहुत helpful होती है दोस्तों obstruction of the nose यानि कि आपका नाग बंद रह रहा है और बहुत थिक discharges निकल रहे हैं यहाँ पर भी काली बाइक्रोम नाग की congestion को reduce करने में बहुत help करती है दोस्तों polyps की overgrowth में भी अगर polyps बन रहे हैं वहाँ पर भी काली बाइक्रोम बहुत helpful होती है दोस्तों एक और symptom जो हम काली बाइक्रोम में देखते हैं वो होता है anosmia अगर chronic sinusitis बहुत देर रह चुका है बहुत सालो साल चल चुका है बहुत महीने चल चुका है और mucous membranes बहुत ज़्यादा mucous produce करती है तो दोस्तों वहाँ पर एक feature जो हम बड़ा commonly देखते हैं वो होता है कि loss of smell patient कहते हैं कि मुझे smell नहीं आती है तो बहुत कम आती है दोस्तों टेस्ट भी कई बरी चले जाता है साथ में तो दोस्तों यहाँ पर काली बाइक्रोम बहुत help होती है loss of smell में एक symptom और जो बहुत important होता है काली बाइक्रोम में और वो हम क्लिनिक में भी देखते हैं कई बरी patient हमारे सामने बैठे बैठे वो symptom exhibit करते हैं दोस्तों वो होता है कि patient बहुत जादा बलगम खींचते हैं जिसे हम hemming and hawking बोलते हैं mucus की दोस्तों वो उसका major reason यह होता है कि जब sinuses में से discharge गिरता है और बहुत thick discharges होते हैं जैसे कि मैंने पहले describe किया और glutinous होते हैं और string ही होते हैं मतलब लंबी धागों में खींचते हैं लंबी लंबे ropes में खींचते हैं ropey discharges होते हैं दोस्तों इसके कारण patient को वो discharges खींचने पड़ते हैं चिपकते हैं गले में और इसके कारण बहुत ज़्यादा hawking होती है उसको खींचने पड़ते हैं वो discharges तो दोस्तों यहाँ पर काली bicarom बहुत helpful होती है तो आईए दोस्तों अब चर्चा करते हैं कि काली bicarom की use कैसे कर सकते हैं आप घर बैठे दोस्तों काली bicarom 30C आप use कर सकते हैं once a day या twice a day और अगर आपको बहुत ज़्यादा chronic sinusitis है तो आप 200C potency ले सकते हैं once a day या once every alternate day ले सकते हैं दोस्तों मेरी सलार आएगी कि आप अपने homeopathic doctor से एक बारी चर्चा जरूर कर लीजेगा before कि आप ये medicine ले तो दोस्तों आगे चर्चा करते हैं hydrastis के ओपर दोस्तों hydrastis एक बहुत important medicine है homeopathy में chronic sinusitis को treat करने के लिए दोस्तों hydrastis को use करने के लिए जो main indication होती है वो होता है posterior nasal discharge दोस्तों अगर आपको sinusitis के symptoms के साथ आपको गले में रेशा गिरने की problem बहुत जादा है तो वहाँ पर hydrastis बहुत effective होती है दोस्तों patient को constantly अपना गला clear करना पड़ता है क्योंकि बलगम जो है वो constantly गिरती रहती है नाक के पीछे से गले के अंदर दोस्तों खांसी भी छिड़ सकती है गला भी खराब हो सकता है तो दोस्तों hydrastis mainly use की जाती है जहां पर आपको रेशा गिर रहा है गले के अंदर नाक में से दोस्तों अगर आपको chronic allergies के कारण polyps develop हो गए हैं तो मेरा एक विडियो है आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं homepatic medicines for the treatment of polyps आप उसके बारे में detailed discussion है मेरी के किस तरह आप कौन सी medicines ले सकते हैं जिससे आपके polyps ठीक हो सकते हैं दोस्तों दो main medicines होती है tukrium और sanguinaria दोस्तों ये दो medicines बहुत helpful होती है polyps को treat करने के लिए दोस्तों अब बात करते हैं acute symptoms of sinusitis दोस्तों हमने जो पहले चर्चा की है वो chronic symptoms पे की है दोस्तों acute symptoms में जैसे बुखार होना सरदर्ध होना, congestion रहना दोस्तों इसमें एक medicine जो की बहुत helpful होती है वो है belladona दोस्तों अगर आपको बहुत जादा congestion रह रही है headaches रह रहे है और आपको बुखार आ रहा है साथ में गला खराब हो रहा है तो belladona बहुत helpful हो सकती है दोस्तों belladona एक short acting medicine होती है और अगर आपको symptoms of heaviness है congestion है और headache हो रहा है तो दोस्तों आप belladona 30 दिन में 3-4 बारी ले सकते हैं अपनी congestion और heaviness को reduce करने के लिए तो दोस्तों ये थी चर्चा हमारी homeopathic medicines for chronic sinusitis दोस्तों अगर आपको कोई query हो तो आप हमारी clinic में call कर सकते हैं या आप हमें email कर सकते हैं vikas.drhomeo.com पर दोस्तों आप हमारी website www.drhomeo.com पर भी जा सकते हैं और अपनी query छोड़ सकते हैं तो दोस्तों अगले वीडियो तक के लिए निमस्कार